नमस्कार दोस्तों, ईश्वर के प्रेम में रोने का जो आनंद है वो इस संसार की माया में हंसने में भी नहीं मिलता। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 8 जुलाई दिन शुक्रवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन-कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज शुक्रवार है, लक्ष्मी माता का दिन है। दोस्तों कमेंट में जय लक्ष्मी माँ जरूर लिखना। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 8 जुलाई 2022 दिन शुक्रवार। आज की तिथि है नौमी। आज का नक्षत्र है चित्रा नक्षत्र। पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष। दोस्तों आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह पांच बज के उनतीस मिनट पे। सूर्यदेव अस्त होंगे शाम छह बज के चौवन मिनट पे। दोस्तों आज का शुभ समय है सुबह आठ बज के सोलह मिनट से सुबह ग्यारह बज के नौ मिनट तक। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय दोपहर एक बज के उनचास मिनट से दोपहर दो बज के चौवालीस मिनट तक। दोस्तों आज आपका लकी नंबर है 9 और लकी कलर है नीला। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं सपने में दिखाई दें ये चीजें तो समझ लें होने वाली है कोई बड़ी घटना। जी हाँ दोस्तों, सपने में यदि आपके हाथ मैले दिखाई देते हैं तो ये एक अच्छा संकेत है। इसका अर्थ होता है कि जो कार्य कर रहे हैं उसमें सफलता मिलने वाली है। दोस्तों सपने में यदि आप स्वयं को गरीब हालात में देखते हैं तो ये एक शुभ संकेत है। इसका अर्थ यह है कि लक्ष्मी जी की कृपा आप पर बरसने वाली है। नंबर 3, सपने में घोड़ा देखना। दोस्तों सपने में घोड़ा देखना एक शुभ संकेत है। इसका अर्थ होता है कि जिस कार्य को आप करने जा रहे हैं उसे पूरी निष्ठा से करें, क्योंकि सफलता आपके बहुत ही करीब है।
सपने में ढोल का बजना। सपने में यदि आप ढोल को बजता देखते हैं तो ये एक अच्छा संकेत है। इसका अर्थ होता है जीवन में बहुत जल्दी आपके घर कोई खुशखबरी आने वाली है। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में। कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, हंसमुख रिश्तेदारों का साथ आपके तनाव को कम करेगा और आपको जरूरी आराम देगा। आप खुश नसीब हैं कि आपके ऐसे सगे संबंधी हैं। आज आपके ऑफिस का कोई सहकर्मी आपकी कीमती वस्तु चुरा सकता है, इसलिए आज आपको अपना सामान ध्यान से रखने की जरूरत है। शाम के समय सामाजिक गतिविधियां उससे कई बेहतर रहेंगी जितनी आपने उम्मीद की थी। सच्चे और पवित्र प्रेम का अनुभव करें। आपको अपने घर के छोटे सदस्यों के साथ वक्त बिताना सीखना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप घर में सद्भाव बना पाने में कामयाब नहीं हो पाएंगे। दोस्तों, वैवाहिक जीवन के लिए विशेष दिन है। अपने जीवन साथी को बताएं कि आप उनसे कितना प्यार करते हैं। टीवी पर फिल्म देखना और अपने नजदीकी लोगों के साथ गप्पे मारना, इससे बेहतर और क्या हो सकता है। अगर आप थोड़ी कोशिश करें तो आपका दिन कुछ इसी तरह गुजरने वाला है। साथ ही दोस्तों, आज धन और खुशी दोनों आपके भाग्य में है। आप अपनी शक्ति और कमजोरी के बारे में जानते हैं। वह अपने लक्ष्य की तरफ अडिग हैं, इसलिए अपने कर्म को देखें क्योंकि वही आपकी नियति है। आप अहंकार छोड़ दीजिए एवं सुखों की अनुभूति होना कदापि प्रारंभ हो जाएगा। आज धन से जुड़े मुद्दे आपका ध्यान अपनी ओर आकर्षित करेंगे। आज आप नए अनुभवों की आवश्यकता को महसूस कर रहे हैं जो आपके अस्तित्व को नया अर्थ दे सकते हैं। अपने दिमाग को खुला रखें और जो आपके पास है उससे ही संतोष करना सीखें। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखें कि कड़ी मेहनत का कोई विकल्प नहीं होता। दोस्तों, रूप कभी-कभी वो काम कर जाता है जो शब्द नहीं कर पाते। एक नए हेयर कट के बारे में आपका क्या ख्याल है? नए रिश्ते में किसी भी तरह की पहल करने से ना हिचकिचाएं, चाहे प्यार का इजहार हो या अंतरंगता।
आज आप रिश्तों को मजबूत करना चाहते हैं। आप अपने साथी की ओर आकर्षित महसूस करेंगे और यह आकर्षण यौन संबंधी या किसी अन्य गतिविधियों को लेकर भी हो सकता है। रोमांस आपकी प्राथमिकता है, इसलिए दोस्तों अपने साथी से भावनात्मक और कामुक संतुष्टि की इच्छा होगी। अपनी इच्छाओं को दबाने की जगह अपने साथी से शेयर करें। साथ ही आपको बताएं, आप किसी बात को गंभीरता से ले सकते हैं जिससे आप लोग असामान्य रूप से परेशान रह सकते हैं। इसलिए सावधान रहें कि आज आप अपने विचारों में ज्यादा ना उलझें। अपने आप को शांत रखें। शांत रहने के लिए आपको लोगों से एक कदम दूर रहना होगा और शांति का अभ्यास करना होगा। कुछ दिनों में आप चीजों को आगे बढ़ाने के लिए अपनी ताकत और ऊर्जा दोनों वापस पा लेंगे। अब बात करें दोस्तों आपके आज के लव लाइफ और संबंधों की, तो दोस्तों आज आप अपने जीवन साथी के साथ कैंडल लाइट डिनर पर जा सकते हैं। आप दोनों को आखिरी बार मिले हुए काफी समय हो गया है, लेकिन बिना किसी डर के साथ आप इस समय को बर्बाद ना करें, बल्कि इस रोमांटिक डिनर का आनंद लें। यह आप दोनों के लिए एक साथ बिताए अच्छे पुराने समय को सजोने का एक शानदार क्षण और अवसर होने जा रहा है। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यवसाय की, तो दोस्तों आज आप अपने कार्य क्षेत्र में कुछ जोखिम भरे प्रोजेक्ट ले सकते हैं। पूरी ताकत के साथ जाओ, क्योंकि ब्रांड चिन्हित करता है वे इसके लायक होंगे कि नहीं। यदि आपको किसी अन्य कंपनी से कोई नया प्रस्ताव मिलता है तो इसे अपनी बाहों के साथ स्वीकार करें, क्योंकि यह आय का एक बड़ा स्रोत बन जाएगा। दोस्तों यदि आप कोई ऋण लेने के बारे में सोच रहे हैं तो आज ऐसा करना उपयुक्त हो सकता है। ग्रहों की स्थिति अनुकूल है, इसलिए यदि आप नई कार या नया घर खरीदना चाहते हैं तो आज ऐसा कर सकते हैं। हालांकि बहुत अधिक खर्च ना करें और कठिन समय के लिए कुछ नकदी अवश्य बचाएं। तो दोस्तों ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सेलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।